Hello friends, good morning. मैं अशोक और आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel A K official stenography series में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए dictation 80 शब्द प्रति मिनट लेकर आया हूं। दोस्तों, यह dictation Rajasthan high court, विधानसभा, SSC, SSB, BSF, CRPF, CISF, ITBP, NTPC, railway और भी ऐसे बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं जिनमें यह डिक्टेट की जाती हैं। दोस्तों, dictation के साथ साथ आपको विराम चिन्ह, कोमा और शब्द शुद्धि के बारे में भी बताया जाएगा। दोस्तों, इस dictation की जो PDF है वो आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। दोस्तों, इस dictation में जो भी कठिन शब्द आए हैं उनका मैंने शॉर्ट शब्द दे दिया है। आप dictation स्टार्ट होने से पहले वो आप उसे देख सकते हैं। दोस्तों, शॉर्ट शब्द देखने के तीन सेकंड बाद आपकी dictation है वो स्टार्ट हो जाएगी। दोस्तों, आप लोग अगर स्टेनो सीखना चाहते हैं तो उसके लिए मैंने वीडियो बना रखे हैं, आप लोग वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों चलिए अब हम शॉर्ट शब्द स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, ये सभी शॉर्ट शब्द साइलेंट आवाज़ में चलेंगे। इसके ख़त्म होने के बाद तीन सेकंड बाद dictation स्टार्ट हो जाएगी।
dictation start होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। बिहार के नालंदा जिले की हरनौत विधानसभा के ग्राम बेलछी में 1977 में कुर्मियों के एक समूह ने 11 दलितों को उनकी झोपड़ियों में घसीट कर हाथ पैर बांधकर घास फूस में जलाकर मार डाला। विराम। इंदिरा गांधी तब विपक्ष में आई ही थी और बेलछी के पीड़ित परिवारों से मिलने के लिए देर रात बरसात के बावजूद हाथी पर बैठकर नदी पार करके गई थी। विराम। उनके साहस की बहुत चर्चा हुई थी। विराम। इसके बाद पूरे देश में उनके पक्ष में हवा बन गई और 1980 में उन्होंने जोरदार वापसी की। विराम। यह घटना जहां भारतीय इतिहास में इंदिरा गांधी की अपार सफलता के लिए जानी जाती है, वहीं यह कोई नहीं जानता कि बेलछी के पीड़ित परिवारों को न्यायालय से क्या न्याय प्राप्त हुआ। इस ऐतिहासिक घटना से प्रेरणा लेकर आज भी गांधी परिवार द्वारा ऐसा ही कुछ प्रयास किया जा रहा है। विराम। अलीगढ़ में अलग हुए जिला हाथरस के थाना चंदपा के ग्राम बुलगढ़ी में एक वाल्मीकि दलित लड़की को अत्यंत घायल अवस्था में 14 सितंबर को खेत में पाया गया। विराम। पुलिस ने घरवालों की रिपोर्ट पर हत्या के प्रयास का मामला पंजीबद्ध किया, जबकि आरोपित है कि उन्हें बताया गया कि लड़की के साथ बलात्कार हुआ है। विराम। कई दिन बाद अलीगढ़ के अस्पताल में लड़की के बयान के आधार पर बलात्कार की धारा बढ़ाई गई। विराम। अंत में नई दिल्ली के सफदरजंग अस्पताल में उसकी मृत्यु होने पर हत्या का अपराध भी जोड़ दिया गया विराम। इसके बाद की आपाधापी में सही तकनीकी विवेचना नहीं हो सकी विराम। चौतरफा आलोचनाओं से घिरे योगी ने पुलिस अधीक्षक का स्थानांतरण कर दिया और अज्ञात कारणों से जिला मजिस्ट्रेट को हटाने से इनकार कर दिया विराम। हर प्रकार के विपक्षी नेताओं कोमा पत्रकारों कोमा मानवाधिकार कार्यकर्ताओं का गांव पहुंचने का तांता लग गया विराम। थोड़ा संभलने के बाद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा मामला सीबीआई को सौंपने तथा सुप्रीम कोर्ट से इसका पर्यवेक्षण करने का निवेदन किया गया है विराम। अपनी चिर परिचित शैली में उन्होंने यह भी घोषणा की कि पूरे उत्तर प्रदेश में जातीय दंगे कराने का कुत्सित षड्यंत्र किया जा रहा है विराम। चार लोगों को अनलॉफुल एक्टिविटी प्रिवेंशन एक्ट के अंतर्गत जेल में डाल दिया गया है विराम। योगी समर्थकों के एक बड़े वर्ग का यह भी मत है कि लड़की परिवार के ही हाथों ऑनर किलिंग का शिकार हुई विराम। अब सीबीआई जांच जारी है। भारतीय संविधान के सभी मूल सिद्धांत इंग्लैंड और अमेरिका आदि के प्रजातांत्रिक संविधान पर आधारित है कोमा पर भारत में पुलिस और अन्य एजेंसियां किसके इशारे पर काम करती है, यह सर्वविदित है विराम। अमेरिका में पुलिसकर्मी के हाथों एक अश्वेत व्यक्ति की निर्मम हत्या को लेकर वहां बड़े हिस्से में लूटपाट और दंगे भड़क गए थे, लेकिन वहां इस प्रकरण की जांच किसे सौंपी जाए कोमा घटनास्थल पर विपक्षी नेताओं को जाने दिया जाए या नहीं कोमा ऐसी कोई समस्या नहीं थी विराम। न्यायालयों के हस्तक्षेप की ज़रूरत पड़े कोमा ऐसा वहाँ कोई अवसर नहीं होता क्योंकि एफबीआई की कार्य पद्धति निर्धारित है। विराम। दोस्तों, मुझे आशा है कि आप लोगों को हमारे वीडियो पसंद आया है। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। और दोस्तों, आप लोग अगर हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि प्रतिदिन आपको नई नई डिक्टेशन मिल सकें। और दोस्तों, इस डिक्टेशन की जो PDF है वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। Thank you.